Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि शरीर में यूरिक एसिड का बढ़ना एक आम बात है। बहुत सारे लोगों में यूरिक एसिड बढ़ जाता है, जिससे हमारे शरीर में तरह तरह की समस्याएँ उत्पन्न होने लगती हैं। दोस्तों, यूरिक एसिड बढ़ने से मांसपेशियों में सूजन आ जाती है और इसके साथ ही शरीर के कई हिस्सों में दर्द होने लगता है। ये दर्द शरीर के कई हिस्सों में होता है। इस समस्या के ज़्यादा बढ़ने पर लोग गठिया के अलावा कई और बीमारियों के चपेट में आ जाते हैं। तो दोस्तों, इसका एक बहुत ही सस्ता और कारगर उपाय है। वो क्या है दोस्तों, आप पपीता जानते होंगे और आप पपीता खाते भी होंगे। पपीता पीले कलर का, रेड कलर का बहुत ही प्यारा सा फल है, खाने में भी बहुत ही पौष्टिक और स्वादिष्ट है। तो दोस्तों, यूरिक एसिड को कंट्रोल करेगा पपीता, लेकिन कैसे? आज आपको मैं इस वीडियो में यही बताने चल रहा हूं कि आप पपीते का सेवन करिए और अपने आप को यूरिक एसिड से छुटकारा दिलाइए। तो दोस्तों, बताना चाहूँगा कि यूरिक एसिड के बढ़ने से शरीर की मांसपेशियों में सूजन आ जाती है। इसके साथ ही शरीर के कई हिस्सों में दर्द भी होता है। ये दर्द शरीर के कई हिस्सों में होता है। इस समस्या के ज़्यादा बढ़ने पर लोग गठिया के अलावा कई और बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। जब आप कुछ खाते हैं, उसमें यूरिक एसिड बनता है। यूरिक एसिड को किडनी फिल्टर करती है और बॉडी के बाहर निकाल देती है। लेकिन जब किडनी यूरिक एसिड को फिल्टर नहीं कर पाती तो एड़ियों में तेज दर्द शुरू हो जाता है, पैरों में सूजन आ जाती है, शुगर हाई हो जाती है, किडनी में स्टोन के साथ किडनी के फेल होने का खतरा बढ़ जाता है। दोस्तों, एक रिसर्च के अनुसार बढ़ा हुआ यूरिक एसिड आपकी ज़िंदगी को करीब 11 साल तक कम कर देता है और किडनी के साथ साथ हार्ट, डायबिटीज, स्ट्रोक का रिस्क भी कई गुना बढ़ा देता है। इसलिए ज़रूरी है कि समय रहते इसे कंट्रोल किया जाए। जानिए कच्चे पपीते का सेवन किस प्रकार आपके यूरिक एसिड को कंट्रोल कर सकता है। दोस्तों, यूरिक एसिड में कैसे कारगर होगा कच्चा पपीता? पपीता पपाया जिसे कहते हैं, यूरिक एसिड के मरीजों के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें पपैन नामक एक प्रोटियोलिटिक एंजाइम होता है जो एक प्राकृतिक एंटी इन्फ्लेमेटरी है। यह शरीर को एक क्षारीय अवस्था में रखने में मदद करता है और रक्त में यूरिक एसिड के निर्माण को रोकने में मदद कर सकता है। इसके साथ ही यह प्रोटीन पचाने में मदद करता है। यूरिक एसिड लेवल के मरीज कैसे करें पपीते का सेवन? एक कच्चा पपीता को लेकर इसके बीज निकालकर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। इसके बाद इसे 2 लीटर पानी में धीमी आंच में 5 से 7 मिनट तक उबाल लें।
इस पानी को ठंडा करके छान लें और फिर दिन में दो से तीन बार पिएं। आप चाहें तो पपीते की चाय का भी सेवन कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक बर्तन में दो कप पानी डालें। अब इसमें करीब 100 ग्राम कच्चे पपीते के छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल दें। अब इसे गर्म होने दें। जब ये पानी उबलने लगे तो आंच बंद कर दें और पानी को छान लें और इसमें एक ग्रीन टी बैग डालकर धीमे-धीमे चाय की तरह सेवन करें। दोस्तों, पपीता और भी कई बीमारियों में फ़ायदेमंद है। आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि पपीते की पत्तियां, पपीते का जो बीज है, पपीते का पका हुआ फल, पपी, पपीते का कच्चा फल तरह-तरह की बीमारियों में फ़ायदेमंद होता है। डेंगू के इलाज में भी जो है पपीते का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, जब हमारे प्रकृति ने ऐसे सुंदर और स्वादिष्ट फल हमें दे रखे हैं तो हम अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए इन फलों का अधिक से अधिक हमें सेवन करना चाहिए। कहीं भी पपीता मिल जाए आप पपीते का सेवन ज़रूर कीजिए, क्योंकि पपीता जो है बहुत सारी बीमारियों से लड़ने में आपकी मदद करता है, आपके अंदर प्लेटलेट्स को बढ़ाता है। इस समय डेंगू का प्रकोप चल रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा जो भी पपीता आपको मिले, कच्चा मिले या पक्का मिले, आप जो है दोस्तों पपीते का सेवन ज़रूर कीजिए। आप इसे पके पपीते को डायरेक्ट आप खा सकते हैं, कच्चा पपीता है तो यहाँ तक तो लोग कच्चे पपीते की सब्जी भी बनाकर खाते हैं। आप इसे उबाल करके इसका पानी पी सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि मेरा यह छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।